हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप सब? एक बार पुनः Shiv Coaching Classes पर स्वागत है। उम्मीद करता हूं आप सब अच्छे होंगे, मस्त होंगे, बेहतर होंगे, आपकी पढ़ाई बेहतर चल रही होगी। बच्चों बोर्ड एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं तो ये Advertisement आपको तैयार करना है। For Sale का Advertisement कई बार पूछा गया है और ज़रूरी नहीं रहता बच्चों कि आपका यही क्वेश्चन पूछा जाए, कोई भी क्वेश्चन पूछा जाएगा आप लिख सकते हो। कारण मैं आपको यहाँ पे समझाने वाला हूँ, क्योंकि For Sale में आपको क्या चीज़ बेचना है उसका मॉडल नंबर, उसका कलर, उसका कंडीशन और उसका पैसा बता दो और आप उस अपना कंटेक्ट नंबर, बस इतना ही है। क्या क्या चीज़ फोकट में यहाँ पे नंबर ला सकते हो, क्या क्या चीज़ लिखना बच्चों। सबसे पहले क्या चीज़ बेचना चाहते हो उसका आप मॉडल नंबर बता दो, उसका आप कलर बता दो, उसका आप, अ, कंडीशन बता दो, कैसा कंडीशन है, कितने साल का गारंटी वारंटी है, कितने रुपए में देना चाहते हो, और आप लास्ट में कंटेक्ट नंबर दे दो। बस यही चीज़ है। जैसे यहाँ पर लिखा गया है कि your father has been transfer to another city, मतलब आपके पिताजी का ट्रांसफर हो चुका है दूसरे शहर में। You want to sell certain household goods, uh, write a suitable advertisement to be published in the local newspaper. मतलब आपको एक, uh, सामान्य आपका जो समाचार पत्र आपके एरिया में आ रहा है उसमें आपको पब्लिश करना है और आपको कुछ बेचना है। क्या चीज बेचना है? Another city you want to sell certain household goods, मतलब जो आपके घरेलू सामान है, जो घरेलू सामान है उसे आप बेचना चाहते हैं। सुटेबल Advertisement, आपको एक सुटेबल Advertisement करना है to published in, uh, local newspaper. तो सबसे पहले तो ये क्लियर हो गया कि हमको सेल करना है, इसलिए आपको यहाँ पे For Sale लिखना है। सबसे पहले आपको ये बॉक्स बनाना है बच्चों। जब भी हम Advertisement की बात करें, चाहे नोटिस की बात करें, चाहे पोस्टर की बात करें, एक बॉक्स के अंदर ही सारा चीज रहता है। Advertisement, पोस्टर, नोटिस, ये सारा एक बॉक्स के अंदर ही रहता है बच्चों। और बॉक्स एक आपको पहले बनाना है और फिर बताना है कि For Sale हमें बेचना है। अब जैसे आप घर ही खाली करना चाहते हैं तो क्या-क्या बेचना चाहोगे? मान लीजिए आपके पास कूलर है, उसे बेचना चाहते हैं, या कि मान लीजिए टेलीविजन है बेचना चाहते हैं, यानी टीवी जिसे बोलते हैं। आपके पास रेफ्रिजरेटर है, वॉशिंग मशीन है, ठीक है, या कि आपके पास फ्रिज है, और आप मान लीजिए आपके घर में मान लीजिए टू व्हीलर है, जो भी आप बेचना चाहते हो, जो जो बेचना चाहते हो। जैसे हम यहाँ पर बोल दिए For Sale हमें बेचना है washing machine, refrigerator, television, cooler, और आगे लिखना है तो आप लिख सकते हो कि हमें गैस भी बेचना है, गैस सिलेंडर भी बेचना है, ठीक है। जैसे आपने कहा वॉशिंग मशीन, तो हमने कहा मॉडल नंबर 2015, कलर कितना बता दिए ब्लैक कलर, रेफ्रिजरेटर हमने कहा व्हाइट कलर, मॉडल नंबर 2015, कुछ भी लिख दिए। टेलीविजन हमने कहा ब्लैक एंड व्हाइट, मतलब ये कलर टीवी नहीं है, ब्लैक एंड व्हाइट है, है ना। मॉडल नंबर 2011, अब ये सेकेंड हैंड है। कूलर के वाले बता दिए this is a white colour, model number 2017, बस, है ना। And some useful old instrument, और कुछ हम देना चाहते हैं, ठीक है। और यहाँ पर आपको लिख देना कंटेक्ट नंबर, जैसे यहाँ पर राम पटेल लिख दिया, मोबाइल नंबर लिख दो, ठीक है। बाकी ये आपका फॉर सेल है कि आपके घर में क्या-क्या चीजें आप बेचना चाहते हो। लेकिन बच्चों कुछ ऐसा भी होता है कि आपके पास मान लीजिए एक ही चीज बेचना है, मान लो आपको बेचना है केवल रेफ्रिजरेटर। मान लीजिए क्वेश्चन आ गया कि आप चाहते हो you want to sell refrigerator, फिर आप क्या करोगे, तो आप पहले फॉर सेल लिखोगे। क्या लिखोगे, फॉर सेल। फिर आप लिखोगे मॉडल नंबर, आ, फिर यहाँ पर लिख सकते हो कि I want to cell क्या, रेफ्रिजरेटर। रेफ्रिजरेटर के बारे में लिखोगे मॉडल नंबर कि मॉडल नंबर 2015, ठीक है। कलर लिखकर लिख देना white colour, that is good condition, ठीक है। फिर आपको लिख देना है this is a 2 year warranty card, ठीक है। आप लिख सकते हो भाई, लिखना तो है ना यार, 2 ईयर वारंटी कार्ड, ठीक है। फिर आप नीचे लिख देना this is ये प्राइस, मतलब प्राइस कितना है, 10,000, 5,000 जो भी लिखना है। सम कंसेशन, कुछ कंसेशन भी हो जाएगा। इमीडिएटली कंटेक्ट मी, नीचे कंटेक्ट नंबर। अब ऐसा ना करना कि पेपर में अपना कंटेक्ट नंबर छापाना, फिर कह दो सर हमने तो अपना नंबर ही दे, दे आया, ऐसा नहीं करना है। कंटेक्ट नंबर लिख करके नंबर खाली रहने देना है। कोई भी, जैसे आप मान लीजिए केवल टेलीविजन का ही सिंगल आता है, देखिए बच्चों रटने की जरूरत नहीं है, हमारे चैनल में जो आता है समझना है, एग्जाम में कैसे लिखना ये चीज है। यहाँ पे ये नहीं कि हमने एक समझा दिया सर हमने तो समझ के गया था, आपने जो बताया नहीं आया, ये आपकी फिर मूर्खता हो जाएगी। आपका यदि मान लीजिए टेलीविजन ही आ गया, टेलीविजन के बारे में लिखना है तो पहले मॉडल नंबर लिख दो, कलर लिख दो, कैसा कलर है, है ना, ब्लैक एंड व्हाइट है, मॉडल नंबर लिख दिए, that is good condition है उसका। फिर आप यहाँ पे लिख दो भैया कि कितने ईयर ओल्ड है, तो 5 ईयर ओल्ड है ना। और लिख सकते हो कि this is ये, अ, 2 ईयर वारंटी गारंटी यदि है तो ठीक है, नहीं तो लिख दो that is good condition. फिर आप उसको लिख दो प्राइस, फिर नीचे लिख दो some concession, immediately contact me, तुरंत आप कंटेक्ट करो। तो इस तरीके से कोई भी आप क्या कर सकते हो बच्चों, एडवर्टाइजमेंट बना सकते हो। जैसे यहाँ पर एक क्वेश्चन है, देखिए, write advertisement for selling to washing machine in good condition, the, uh, reason is the, uh, is that the owner is going abroad, मतलब जो ऑनर है कहीं जा रहा है। तो यहाँ पर बताया इमीडिएटली सेल, हम अर्जेंट में बेचना चाहते हैं, क्या बेचना चाहते हैं, washing machine in good condition. फिर आपको यहाँ पर मॉडल नंबर बता दिया गया कि ये टी सी एक सौ बारह दो हज़ार पंद्रह मॉडल। फिर बता दिया colour white colour, full automatic, under warranty भी है, ऑनर गोइंग टू अब्रॉड, इसको नहीं लिखो तो भी चलेगा। फिर नीचे भी लिख सकते हो, आ, रेट, मतलब प्राइस भी लिख सकते हो आप। प्राइस लिखने के बाद बच्चों आप यहाँ पर, अ, सम कंसेशन भी लिख सकते हो कि कुछ छूट भी मिल जाएगा। फिर आप यहाँ पर कंटेक्ट नंबर भी लिख सकते हैं, कंटेक्ट यहाँ और यहाँ पर आप अपना नाम नंबर, ठीक है। ये चीज़ होता है बच्चों कि हमको कोई भी चीज़ लिखना है, इसके अलावा आप कुछ भी लिख सकते हो। जैसे टेलीविजन है तो फॉर इमीडिएटली सेल, ये Television in good condition, फिर टेलीविजन मॉडल्स, आप यही मॉडल लिख दो ना, कोई दिक्कत नहीं, व्हाइट कलर लिख दो, black and white, automatically under warranty है, ऑनर गोइंग अब्रॉड, कुछ भी कर सकते हो। फिर वही कंटेक्ट नंबर। आप इसके जगह टेलीविजन की जगह वॉशिंग मशीन है, ये तो वॉशिंग मशीन, रेफ्रिजरेटर बेचना चाहते हो, सेम, सबका सेम, सबका सेम। तो बच्चों ये होता है एडवर्टाइजमेंट लिखने का तरीका फॉर सेल का। तो उम्मीद करता हूं फॉर सेल का दिया जाएगा तो बनेगा। वीडियो पसंद आए तो लाइक करके शेयर जरूर करिएगा बच्चों। जय हिंद, वंदे मातरम।